प्यारे छात्रों, मैं प्रदीप सर BIOLOGY गीतमाला में आपको ये गाना सुनाने जा रहा हूँ। इस गाने को ध्यान से सुनिए और BIOLOGY के नेक्स्ट टॉपिक के एक्सप्लेनेशन के बारे में बढ़िया से समझिए।
सिंगल पलंगिया पर डबल परानी चानी काटरानी।
प्रिय छात्रों, मैं प्रदीप सर आज आपको uricotelic एनिमल के बारे में समझाने जा रहे हैं। ध्यानपूर्वक आप देखिए, यहाँ लिखा हुआ है uricotelic एनिमल्स। Excretory प्रोडक्ट के आधार पर पूरे जो एनिमल को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक होता है अमोनोटेलिक, एक होता है यूरियोटेलिक, एक होता है uricotelic. मीन्स uricotelic एनिमल उनको कहा जाता है जो यूरिक एसिड का एक्सक्रेशन करते हैं। यूरिक एसिड जो एक्सक्रेशन होता है जनरली किसमें होता है? पीलेट और पेस्ट के फॉर्म में होता है। तो यूरिक एसिड का एक्सक्रेशन पीलेट और पेस्ट के फॉर्म में होता है। अब आइए, ये uricotelic एनिमल के कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनको एक कोड की मात्रा सहायता से बताया गया है। सभी अभिभावकों, सभी छात्र छात्राओं से मेरा नम्र निवेदन है कि पूरा इलेवन ट्वेल्व मिलाकर एक हज़ार कोड है। एक कोड के लिए सिर्फ एक ही नाम है। ये बार बार मुझे इसलिए कहना पड़ा कि बच्चे कंफ्यूज ना करें। जैसे ये कोड बना हुआ है तो ये कोड ओनली uricotelic एनिमल के लिए है। ये कोड फिर पुनः दूसरे जगह कहीं भी यूज नहीं होगा। इस सभी छात्रों से हम बार बार हम कहते हैं कि इसमें कंफ्यूज नहीं करेंगे। ये याद कीजिएगा, पूरा एक हज़ार कोड में सिल्वर जो है ओनली uricotelic एनिमल के लिए ही बना है कोड ये। अब देखिए uricotelic एनिमल के जो एग्जाम्पल हैं जो एनसीईआरटी बुक में है उसको कैसे बताया गया है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है सिल्वर, वेरी बेस्ट, इसको कह सकते हैं गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है और ऑर्नामेंट बनाने में बहुत ज़्यादा इसका यूज करते हैं। सिल्वर का तो सभी लोग नहीं जान-, जानते हैं। सिल्वर को हिंदी में क्या बोलते हैं? चांदी। अब ये चांदी को देखिए हम इसमें क्या किए हुए हैं। कोड बनाने के लिए थोड़ा सा किसी न किसी लेटर को हम आगे पीछे करते हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। यहाँ लिखा हुआ है सिल्वर और यहाँ लिखा हुआ है सिल्वर, दोनों का उच्चारण लगभग सेम है। अब यहाँ क्या है देखिए, एस से क्या है स्नेल, आई से क्या है इंसेक्ट, एल से क्या है लैंड, यानी लैंड स्नेल, ये दोनों एक जगह हुए। लैंड स्नेल, आई से इंसेक्ट, बी से बर्ड्स, आर से रेप्टाइल्स, ये सभी जो है uricotelic एनिमल्स हैं। ये uricotelic एनिमल का जो एग्जाम्पल एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है, उसको हम इस कोड की सहायता से बता रहे हैं। पुनः रिपीट करते हैं, सिल्वर के जगह पर हम लिखे हुए हैं सिल्वर, उच्चारण लगभग सेम है। तो सिल्वर क्या क्या है, एस से आपको स्नेल है, आई से इंसेक्ट है, एल से लैंड है, बी से बर्ड्स है, आर से रेप्टाइल्स है। यानी land snail, insects, birds, reptiles, ये सभी uricotelic एनिमल्स हैं। यानी ये जो आपको यूरिक एसिड का सेक्रेशन करते हैं वो जनरली पीलेट और पेस्ट के फॉर्म में होता है। यहाँ लिखा हुआ है no book, no notes, no confusion, only code. यानी अगर ये कोड आपको याद है तो एनसीईआरटी बुक में जो आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है ज़्यादातर ये वही है। इसके लिए किसी बुक की ज़रूरत नहीं, किसी नोट्स की ज़रूरत नहीं, आपको कन्फ्यूजन होगा नहीं, इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। क्योंकि जो कोड बनाया जाता है ये कोड आपको एक दो दिन में नहीं बनता है, ये कई दिनों की मेरी तपस्या है, कई दिन लगते हैं इसको, कई रात लगते हैं, तो ये कोड तैयार होता है। और ये कोड आपको याद है तो ये आपको एग्जाम में कंफ्यूजन हो नहीं सकता है, क्योंकि ये कोड जो है ये कंफ्यूजन किलर है। एग्जाम में जो आप एनसीईआरटी ये नीट के जो एग्जाम देते हो, कंफ्यूजन के कारण हर साल बहुत बच्चे स्लिप कर जाते हैं। तो ये कोड आपको स्लिप नहीं होने देगा, कहीं कंफ्यूज नहीं होने देगा। तो uricotelic एनिमल के बारे में इतना ही है। जो भी बात बताई जाती है वो एनसीईआरटी बुक बेस्ड ही है। आप इस कोड को कह सकते हो कि ये आपको कोड एक तरह से पूरा घोल के पिलाया जा रहा है कोड की सहायता से। ये कोड आपको याद करने के बाद कहीं भी कोई दिक्कत नहीं रहती है। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए और भविष्य में सफल इंसान बनिए, मतलब डॉक्टर बनिए। ये नमस्कार।